हलो फ्रेंड्स चलिए आज हम लोग सीखते हैं कि PHP में मुल्टिपल इमेजिस कैसे अपलोड करते हैं ठीक है तो मैं आपको दिखा देखता हूँ यह मैंने इंडेक्स.php फाइल बनाई हुई है और एक अपलोड.php फाइल बनाई हुई है एक फोल्डर बनाई हो जहां हम लोग की इमेजिस जाएंगी थी है तो चलिए एक फार्म बना देते हैं फुरा सा तो मैं एक हैं हुआ हैं एक हैं है ट्यॖ छोड अफडु टो गीज Bennett पिक फाइल भुटें बना धर बनाई है और बनाई है किलेक इस पुरूल नहहुआ है 511 कर दोस्तों यह देने जरूरी होता है जब हमनों कोई फाइल इमेज फीडियेफ अपलोड करते हैं तो हम इंपुट टाइब फाइल देले पिन माइए इमेज इसका नाम रख देते हैं ताइब फाइल में ठीड है एक बटन बना देते हैं अब टाइब सब्सक्राइब करें तो आप लोड़ इमेज़ेज चली देखते ही कैसा दिखता है मुझे मैंने स्टाइलिंग नहीं करें तो वह आप लोग करते रहे हैं मेरा वह मतलब नहीं बताने का फिक है अब लगा देखते हैं और दोस्तों एक पार धिहम रखें कि हम लोग मतीपल इमेजस कर रहे हैं तो ठीक है तो हमारी सारी मेरी इस एरे में से वहां तीसलिए भी लगा दिया थे आप हम लोग यहां का कोज लिखते हैं आप लोड़ डॉट पीच्पी में आप हमारे यह आ रहे हैं ठीक इमेज इस तो मैंने देखा लिए इफ इसके मिसे इतना लगा रहे हैं ठीक इंडारेक करते हैं हमें लूप लगाना पड़ेगा कि मैंटिपल इमज आ रहे हैं अकसा ठीक है तो इहां पर रहे हैं रहे हैं इसका मतलब वह इमेज आ रही है इमेज का नाम निकालते हैं ठीक है इमेज नेम हमारा फाइल और यहां पर एक नेम अप्चुकि मल्टिपल इमेज आ रहे हैं तो इसलिए हमें यह रखना पड़ेगा की कौन सी वाली इमेज का नाम ठीक है और उसका टेम्पररी नेम भी निकालना पड़ेगा इसे तरह किसे इसलिए नेम कर लिए हमें रहा पड़ेगा इसलिए नेम कर तो आम बस एक रिजल्ट बनाया अप्लोटिट फाइल्स यह क्या लेता है फाइल का नाम लेता है और देस्टिनेशन कहां पर भेजनी है तो हम दोगे देस्टिनेशन मतलब की डारेक्ट्री इस नाम से फूल्डर मना है हम यहां दे जाना ठीक है तो इसको यहां पर रख देंगे और इमेज का नाम हमारा है इसके साथ कॉंड कर देंगे और कहां से ले जाना है हमाँ टींपी नेम से यह यहां बढ़ते हैं त्यूंद नेम और डिर्क्री नेम और डिर्क्ट्रीन एम और कॉंड्रेट्रीनेशन फायल में अब हम लोग इसकी चेक कर देंगे रिजल्ट रुल के बाहर देए रिजल्ट लोग अप्लोल देग तो चलिए फ्रेंट्स चेक करते हैं इसे आमने इमेजेस लेताओ में आसे ये सारी ही कि अपार माल शुद्स मुद्स में एक गलती रहे गई मैं इम इस सेलट्ट करना किया अपिछना पड़ेगा माई कि पर तब मोल्टीपल इमेजेस लेक्ट करने देगा रहें कि अवे आप दे को कर देखिए मैसेज आगे फोल्डर में चेक करते हैं कि देखिए इमेज्ज आ गई हमारी देखिए अब लोग सुन यह पूछ सकते हैं कि इमेज्ज लोग को डेटाबेस में श्टूर कर देखिए तो आप सिंपली एक काम कर देखिए गा आए आए एंजी नाम से एक ब्लैंक फोल्डर बना दीजिए गा और इसमें क्या कर दिए गा इहां पर यहां पर कहीं लिए का इम जी डॉठ लगा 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 कि हम लों इमेज बना लेते हैं तो इए एक हर बार यह कमा लगा लगा कि इस तरीक से बनाता जाएगा एबिसी डॉट प्टिंग इंग वा में जे अब डॉट ये इस तरीके से हमारी इमेजिस बनती जाएंगी आईगी हम लोग सिंपली कॉलम में सेब करा लेंगे जब हमें दिस्प्ले कराना होगा तो यह कॉमा से अपरेटर हैं तो हम लोग एक्सप्लोड फंक्षन जानते हैं ऐसे इमपलोड एक्सप्लोड तो एक्सप्लोड क्या करें कहा कॉमा से हम लोग इसको एड़े बना देंगे और इसको लूप में घुमा देंगे तो हमारी इमेजिस शूब जाएंगी तो वह महीं नहीं कर रहा है इस वेरियाबल को आफाइ कर ने चानल को, थांक यू